हेलो बच्चों, स्वागत है आपका अपने चैनल Defence Tutor में। आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे Indian Coast Guard, Navik, GD, DB और यांत्रिक के बच्चों के लिए जीके के कुछ एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस को। यह आपके जीके का लेक्चर नंबर सेवन होगा। इससे पहले हमने आपके लिए सिक्स और भी लेक्चर्स को दिया है, तो जिन्होंने भी उन सभी लेक्चर्स को नहीं देखा है तो प्लेलिस्ट से जाकर देख सकते हैं। तो आइए बच्चे वीडियो में बढ़ते हैं। और वीडियो में बढ़ने से पहले आपको थोड़ा बता दें कि ये जो आपका वीडियो होगा पार्टिकुलर, ये आपके वीडियो स्पोर्ट्स क्वेश्चन से रिलेटेड होगा, यानी इससे जितने भी पहले हमने वीडियो दिया है उस पर हमने मिक्स क्वेश्चंस करवाया है जीके के। और एक बच्चे के डिमांड के अनुसार एक बच्चे ने कहा था कि सर स्पोर्ट्स पे कुछ क्वेश्चंस करवाइए, तो यहाँ पे हम स्पोर्ट्स से रिलेटेड क्वेश्चंस को करवाएंगे इस वीडियो में, और फिर नेक्स्ट वीडियो से हम आपको फिर से कंबाइंड क्वेश्चंस को ही करवाएंगे। यहाँ जो जो क्वेश्चंस इस वीडियो में करवाए जाएंगे वो बहुत बार मोस्ट फ्रिक्वेंटली क्वेश्चंस होंगे, यानी बहुत बार आपको ये क्वेश्चंस देखने के लिए मिलते होंगे। इनमें से बहुत सारे क्वेश्चंस के आंसर्स भी आपको पते होंगे। तो यहाँ पे हम दस क्वेश्चंस आपको देंगे, तो उन सभी क्वेश्चंस को बारीकी से देखिएगा, ध्यानपूर्वक देखिएगा, सुनिएगा। और इनके क्वेश्चंस के पीडीएफ को डाउनलोड करने के लिए आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कीजिएगा, जो कि हम आपके डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे देंगे। ठीक है, तो आइए बढ़ते हैं क्वेश्चंस की ओर। और वीडियो में बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट रहेगा कि वीडियो अच्छा लगे तो लाइक जरूर कीजिएगा बच्चे, और चैनल को भी Subscribe कीजिएगा। बस आपकी सपोर्ट की जरूरत है, तो इसी तरह सपोर्ट करते रहें ताकि हम आपके लिए और भी मेहनत से काम कर सकें। तो आइए बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर वन की ओर। कहा जा रहा है कि who won the first T twenty world cup, यानी पहली जो विश्व टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप थी उसको उसे किसने जीता था। ठीक है, तो पहली बार जो आपका टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप, देखिए यहाँ पे ईयर नहीं लिखा गया है, सिंपली कहा जा रहा है फर्स्ट टी ट्वेंटी, पहला बार जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ था उसको किसने जीता था, किस देश ने जीता था। तो याद रखिएगा कि उसे पहली बार इंडिया ने जीता था, यानी भारत देश ने पहली टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप को जीता था। ठीक है, आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। Which country has won the cricket world cup thrice in a row, यानी तीन, किस देश ने, कौन सा ऐसा देश है जिसने लगातार तीन बार क्रिकेट विश्व कप जीता, यानी तीन बार लगातार वर्ल्ड कप, क्रिकेट के वर्ल्ड कप को जीता था, तीन बार लगातार। ठीक है, तो बताइए कौन सा ऐसा देश था। तो देखिए आपको पता होगा कि ऑस्ट्रेलिया है, ऐसा कंट्री है कि जिसने क्या किया था बच्चे, तीन बार लगातार क्रिकेट वर्ल्ड कप को जीता था, लगातार तीन बार। ठीक है, बहुत बड़ी अचीवमेंट है ये, तभी तो इसके बारे में हमें आज पढ़ना पड़ रहा है कि, कि किसने तीन बार लगातार जीता था। तो याद रखिएगा कि ऑस्ट्रेलिया टीम ने तीन बार लगातार जीता था। अब वैसे पहले ऑस्ट्रेलिया का टीम हमारा जो था वो स्ट्रांग भी होता था, अब भी, अब हमारे भारत की टीम भी स्ट्रांग, ऐसा बात नहीं है कि कमज़ोर है, पहले भी बहुत लोग अच्छे अच्छे प्लेयर थे और अभी भी अच्छे अच्छे प्लेयर हैं। देखिए ये एक होता है रिलेटिव गेम होता है, इसमें क्या कह सकते हैं आप, क्रिकेट जो होता है एक रिलेटिव गेम होता है, इसमें आप कितनी भी मेहनत करिए आपका रिजल्ट पिच पे ही जाके पता चलता है कि हाँ आप क्या कर पा रहे हैं वहाँ पे और क्या नहीं कर पा रहे हैं। एक मैच से हम किसी भी आपके टीम के या फिर किसी भी क्रिकेट को प्लेयर को हम डिसाइड नहीं कर सकते कि वो कैसा है और कैसा नहीं। ठीक है, तो इसके कुछ नहीं कहा सकता, सब टीम अपने में अच्छे खेलते हैं, सब मेहनत करते हैं। जैसे सभी बच्चे आप घर पे बैठते हैं मेहनत कर, उसी में कुछ बच्चा अच्छा कर लेता है, तो ऐसा क्यों होता है? क्योंकि वो कुछ बच्चे जो होते हैं जब जैसे आप क्रिकेट के मैदान पे जाते हैं उसी तरह आप अपने एग्जामिनेशन हॉल में जाते हैं और वहाँ पे जो अच्छा कर देता है वो क्या कर देता है बच्चे, उसका रिजल्ट अच्छा आ जाता है और वो कुछ अच्छा कर लेता है एग्जामिनेशन में, ठीक है। ऐसा बात नहीं है कि जो बच्चे नहीं निकाल पाते एग्जामिनेशन तो वो क्या करते हैं, पढ़ाई नहीं किए हुए रहते हैं, ऐसा बात बिल्कुल नहीं है। बस हमने कहा ना कि आप जो ग्राउंड में जाकर जो छक्का चौका मार दिया सो ही क्या हुआ बच्चे, वही आपका वहाँ का राजा हो गया, ठीक है। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। How many times has India won ICC World Cup? India जो है बच्चे कितने बार आईसीसी वर्ल्ड कप को जीता है? तो भारत जो है हमारा देश वो दो बार, यानी दो बार हमारे आईसीसी वर्ल्ड कप को जीता हुआ है। कितना बार? दो बार, ठीक है। आइए नेक्स्ट बात करते हैं। Who was known as, who is known as the flying Sikh of India? ये बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है, ये तो आपको पता होना चाहिए, इन पे फिल्म भी बनाया गया है। बताइए कौन से व्यक्ति को हम फ्लाइंग सिख ऑफ इंडिया के नाम से जानते हैं? तो फ्लाइंग सिख ऑफ इंडिया को हम किसे, मिल्खा सिंह के नाम से जानते हैं, यानी मिल्खा सिंह को ही हम फ्लाइंग सिख ऑफ इंडिया कहते हैं, ठीक है। क्या कहते हैं? फ्लाइंग सिख ऑफ इंडिया, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे। How many times has India won the hockey world cup men's, यानी जो मेंस हॉकी वर्ल्ड कप थे उसको इंडिया ने कितने बार जीता था? मेंस हॉकी वर्ल्ड कप को इंडिया ने, भारत ने कितने बार जीता था, ठीक है। तो याद रखिएगा कि मेंस हॉकी वर्ल्ड कप को भारत ने सिर्फ एक बार जीता था। कितने बार? सिर्फ ओनली एक बार, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेम द ओनली वोमेन। देखिए यहाँ पे किसी क्वेश्चन के आपको रीजन जानने का या फिर कुछ एक्स्ट्रा जानने का इसमें जरूरत नहीं है, इस कारण से हम नहीं बता रहे हैं। इससे पिछले वाले वीडियो में हमने बहुत सारा एक्स्ट्रा नॉलेज भी आपको प्रोवाइड करवाया था, तो जैसे जैसे जिस क्वेश्चन का जैसे जैसे डिमांड होगा उसी तरह हम आपको कुछ एक्स्ट्रा भी बताते चलेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है यहाँ पे हमारा कि name the only women boxer to have won a medal in each one of the seven world championship. कहा जा रहा है कि सात जो लगातार वर्ल्ड जो चैंपियनशिप खेले गए थे उनमें जो कौन सी ऐसी महिला थी जो सात बार लगातार वर्ल्ड कप चैंपियनशिप जीती थी, ठीक है। किसके लिए? बॉक्सिंग के लिए। देखिए यहाँ पढ़ते हैं फिर से हिंदी में, सात विश्व चैंपियनशिप में से प्रत्येक में पदक जीतने वाली एक मात्र महिला मुक्केबाज का नाम बताइए, ठीक है। तो आपको बॉक्सर का नाम बताना है, महिला बॉक्सर का नाम बताना है जिन्होंने क्या किया था, सेवन वर्ल्ड चैंपियनशिप क्या किया था में मेडल जीता था, सातों वर्ल्ड कप के चैंपियनशिप में मेडल को उन्होंने जीता था। तो ये सिंगल एक महिला है जिनका नाम है बच्चे मैरी कॉम। आपने बहुत बार सुना होगा, इन पे भी फिल्म बनाया गया है मैरी कॉम। ये क्या की थी बच्चे, सात बार लगातार आपके वर्ल्ड कप चैंपियनशिप में मेडल या जीत कर लाई थी भारत के लिए, ठीक है। तो देखिए ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पे भी भारत ने इतना अच्छे काम किया है। तो कहना आपका मेहनत तो सबसे पहले डिपेंड करता ही है आपसे, लेकिन मेहनत ये ये भी इस पे डिपेंड करता है कि आपका वहाँ पे जाके उस पार्टिकुलर समय पे आपका लक कैसा है और आपने मेहनत किया तो वहाँ पे कितना उसको यूटिलाइज कर पा रहे हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे।
Name the woman who is the first Indian to win a medal in badminton at the Olympic. ठीक है, कहा जा रहा है कि इस महिला का नाम बताइए, यानी एक महिला का नाम बताइए जो ओलंपिक में बैडमिंटन में पदक जीतने वाली पहली भारतीय है, यानी पहली भारतीय महिला बताना है, first Indian to win a medal badminton Olympic. Olympic में पहली बार जो इंडियन का नाम बताना है, इंडियन महिला का, जिन्होंने ओलंपिक में पहली बार बैडमिंटन में मेडल जीता था। ठीक है, तो बैडमिंटन में पहली बार मेडल जीतने वाली थी कौन सी, वो थी साइना नेहवाल। कौन थी बच्चे? साइना नेहवाल। उन्होंने क्या किया था, पहली बार फर्स्ट इंडियन थी जो कि मेडल जीता था बैडमिंटन में एट द ओलंपिक, यानी ओलंपिक में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करेंगे। The famous personality, the famous personality who is known as the god of cricket, प्रसिद्ध व्यक्तित्व जिसने, जिसे क्रिकेट के भगवान के रूप में जाना जाता है। तो ये क्वेश्चंस तो सभी बच्चों के जुबान पे रहता है, इस क्वेश्चंस का तो गलत आंसर कोई दे ही नहीं सकता। सिर्फ सिंगल एकमात्र ऐसे क्रिकेटर हैं जिन्होंने अपने, जिनके लिए हमने गॉड ऑफ क्रिकेट का नाम दिया है, यानी जिनको हम गॉड ऑफ क्रिकेट के नाम से जानते हैं, तो वो है कौन से बच्चे, वो है सचिन तेंदुलकर। ठीक है, सचिन तेंदुलकर को हम गॉड ऑफ क्रिकेट के नाम से जानते हैं। चलिए नेक्स्ट बात करेंगे। At the Beijing Olympic Games, at the Beijing Olympic Games in 2008, Beijing Olympic Games में जो कि 2008 में खिलाया गया था, dash becomes, dash becomes the first Indian to win an individual gold medal at the Olympic Games. कौन सी ऐसी एक सिंगल आपकी क्या थी, सिंगल आपके इंडियन थे, सिंगल भारतीय थे जिन्होंने क्या किया था, गोल्ड मेडल जीता था। किस समय, बेंजिंग, बेजिंग ओलंपिक गेम्स में, जो कि 2008 में खिलाया गया था। फिर से पढ़ते हैं हिंदी में भी इसे। 2008 में बीजिंग ओलंपिक खेलों में डैश ओलंपिक खेलों में व्यक्तिगत स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय बने। ठीक है, तो याद रखना है बच्चे कि जो आपके अभिनव, क्या थे बच्चे, अभिनव बिंद्रा, अभिनव बिंद्रा थे, वो आपके बीजिंग ओलंपिक गेम्स में जो कि 2008 में खिलाया गया था, उसमें जो गोल्ड मेडल ये क्या कहते थे, गोल्ड मेडल जीत के लाए थे भारत के लिए। ठीक है, गोल्ड मेडल जीत के लाए थे भारत के लिए। ठीक है, तो कहा भी जाता है बच्चे कि फर्स्ट, सेकेंड और थर्ड, ये तीनों रैंक में जो आपका पहला रैंक होता है वो हमेशा तक याद रहता है, वो हमेशा सभी लोग को याद रहता है। लेकिन जो सेकेंड रैंक होता है, थर्ड रैंक का तो बात ही खत्म, उसको तो कुछ दिन लोग याद करते हैं फिर भूल जाते हैं, और सेकेंड रैंक वाले को लोग कुछ दिन तक याद करके रखते हैं और फर्स्ट रैंक वाले हमेशा याद रखते हैं। तो आप हमेशा कोशिश कीजिएगा कि जब भी आए तो हमेशा एकदम अच्छे से आए, एकदम प्रथम आए। ठीक है, चलिए नेक्स्ट बात करेंगे। The sports personality who has won medals in various badminton tournament including a gold at the 2019 World Championship। कहा जा रहा है कि 2019 विश्व चैंपियनशिप में स्वर्ण सहित विभिन्न बैडमिंटन टूर्नामेंट में पदक जीतने वालों खेल व्यक्तित्व, यानी कहने का मतलब ये क्वेश्चन थोड़ा सा हिंदी में थोड़ा अजीब लिख दिया गया है। देखिए यहाँ पे सिंपली कहा जा रहा है कि ऐसी कौन सी पर्सनालिटी, यानी ऐसी कौन सी आपको व्यक्तित्व का नाम बताना है कि जो बहुत सारी बैडमिंटन तो टूर्नामेंट में बैडमिंटन में मेडल जीत चुकी हैं, लेकिन उन्होंने क्या किया था 2019 में वर्ल्ड चैंपियनशिप में गोल्ड क्या किया था, गोल्ड मेडल उन्होंने जीता था। ठीक है, तो बताइए कौन से वैसे थे, कौन से ऐसे व्यक्तित्व हैं, तो उनका नाम है पीवी सिंधु। क्या है, पीवी सिंधु जो थे वो क्या की थी, आपके 2019 में वर्ल्ड चैंपियनशिप में गोल्ड मेडल जीती थी, ठीक है, पीवी सिंधु, ठीक है, पीवी सिंधु। तो ये कुछ आपके 10 क्वेश्चन थे बच्चे। आप बताइएगा कि वीडियो कैसा लगा, क्वेश्चंस कैसे लगे। नेक्स्ट आने वाले वीडियो में हम आपको कंबाइंड क्वेश्चंस देंगे जैसे आपको देते थे। चलिए बच्चे वीडियो को यहीं तक रखते हैं। अगर अच्छा लगा तो लाइक जरूर कीजिएगा और चैनल को भी जरूर से जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। तो thanks for watching my video, तब तक के लिए बाय बाय। और कोई प्रॉब्लम होगा तो कमेंट बॉक्स में लिखिएगा ताकि हम आपको उस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकें, ठीक है। चलिए।